हे एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा आसान और बहुत ही क्यूट दिखने वाले ये मिनी peanut katli की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। मात्र दो से तीन चीज़ों का इस्तेमाल करके इसे हम बनाएंगे और ये एक ही बार में एकदम परफेक्ट बनेगी। सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी और ये ये ना तो चिपचिपी बनेगी, ना ही मुंह में चिपकेगी और ना ही बहुत ज़्यादा ड्राई बनेगी। बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मूंगफली को भूनेंगे। तो मैंने लिया है यहाँ पर एक कप मूंगफली। इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे करके इसे हम भूनेंगे और इसे आप छोड़े नहीं, लगातार चलाते रहे, नहीं तो ये एक साइड से जल जाएगा, फिर आपकी कतली अच्छी नहीं बनेगी। तो बस हमें यहाँ पर इसे इतना ही भूनना है जब तक ये छिलका ना छूटने लगे, अच्छे से क्रैक का आपको आवाज़ आने लगेगा। इसे एक बाउल में निकाल करके इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे, फिर इसके छिलके को हटा लेंगे। जैसे जो भी मेथड आपको इजी लगता हो, रब करके या फिर कोई और तरीका, आप उस तरीके से पीनट के छिलके को हटा लें। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सारा छिलका हटा लिया है। अब इसे हम हमें ग्राइंड करना है। तो इसे आप मिक्सर के जार में डालें, लिड को बंद कर दें और इसे आपको ग्राइंड करना है। तो मैं यहाँ इसे ग्राइंड कर रही हूँ अगारो प्रोफेशनल ब्लेंडर में। इसका जो जार है वो ट्रांसपेरेंट है, तो बा-, बाहर से क्लियरली दिख रहा है। इसे आप पल्स मोड पर चलाएं, रुक रुक करके चलाएं। इसमें सेपरेट पल्स मोड का बटन दिया हुआ है। आप इसे लगातार ना चलाएं, नहीं तो ये पीनट बटर बन जाएगा। तो आप इसे बस एक सेकंड के लिए चलाएं और बंद करें, फिर एक सेकंड के लिए चलाएं और बंद करें। अब क्या करना है, हमें इसे यहाँ पर छान लेना है। तो आप इसे बहुत ज़्यादा ना चलाएं, मैं बार-बार यहाँ पर ये बात बोल रही हूँ क्योंकि हमें इसका पाउडर चाहिए। आप देख सकते हैं इसे छान लेंगे हम यहाँ पर। और ये देखिए थोड़े बहुत से ये चंक्स बच गए हैं, तो इसे आप चटनी वगैरह में इस्तेमाल कर लें। इसे अभी हम मिठाई में इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये अच्छा सा हमारे यहाँ पर पाउडर बन कर के तैयार है। ये एकदम पाउडर नहीं है, लेकिन सूजी की तरह है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो अब मैंने लिया एक पैन, उसमें डालेंगे आधा कप चीनी और वन बाय फोर कप पानी। ध्यान रहे जितना आपको पीनट लेना है उसका आधा आप चीनी लें और जितना चीनी लेना है उसका आधा आप यहाँ पर पानी का इस्तेमाल करें। लगातार इसे चलाते हुए चीनी को यहाँ पर हम मेल्ट कर लेंगे। तो चीनी यहाँ पर अच्छे से मेल्ट हो जाए एक बार, तो आप इसे मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए इसे आप छोड़ दें बॉईल होने के लिए। चार मिनट के बाद आपकी जो चाशनी यहाँ पर तैयार हो जाएगी। इससे ज़्यादा आपको यहाँ नहीं पकाना है, लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक दिखा देती हूँ इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। यहाँ पर आपको बिल्कुल भी एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, बिल्कुल इसी तरह से आपको बनानी है। ये हल्की सी चिपचिपी होगी और ये जो टूट जाएगा, मतलब ये बनेगा ही नहीं, उस तरह की चाशनी आपको यहाँ पर चाहिए। पाउडर को डाल देंगे, पीनट पाउडर को, और साथ में मैंने डाला यहाँ पर दो टेबल स्पून मिल्क।
मिल्क पाउडर यहाँ पर डालना ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप यहाँ पर मिल्क पाउडर डालते हैं तो जो peanut katli का टेस्ट है एकदम मतलब kaju katli की तरह आने लगता है। बहुत ज़्यादा पीनट का टेस्ट आपको इसमें नहीं आएगा और इसका बहुत ही अच्छा लगने लगता है यहाँ पर इसे खाने में। तो आप डालना चाहें तो डालें। देखिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे आपको पकाना है। लो ही फ्लेम को रखें तो ज़्यादा बढ़िया होगा। आपको यहाँ पर इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना। एक बार आप देखेंगे जब इसे आप पकाना स्टार्ट करेंगे थोड़ा मेल्ट होने लगेगा और थोड़ी देर बाद ये मिक्सचर इकट्ठा होने लगेगा। देखिए कैसे रिबन कंसिस्टेंसी का है। बस इससे ज़्यादा आपको यहाँ पर इसे नहीं पकाना है। दो से तीन मिनट ही लगे थे मुझे। अब मैं ले रही हूँ यहाँ पर इको बेक। ये हंड्रेड परसेंट इको फ्रेंडली है, नॉन स्टिकी है और रीयूजेबल है। इसमें हम मिक्सचर को डालेंगे और आप यहाँ पर ध्यान रखें इसे कोई प्लेट वगैरह में नहीं डालें, नहीं तो ये बनेगा नहीं और उसमें ही ये चिपक जाएगा। तो अगर आपके पास इको बेक हो तो आप यहाँ पर इको बेक का इस्तेमाल करें, नहीं तो आप किसी बटर पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देखिए इसी अभी ये काफ़ी गर्म है तो आपको इसी तरह से इसे फोल्ड करते हुए इसे मिक्स करना है। अच्छे से इसे आपको अच्छे से तब तक के लिए मिक्स करना है जब तक ये अपना एक शेप होल्ड ना करने लगे। दो से तीन मिनट तक के लिए आपको इसे सेम प्रोसेस को आपको करते रहना है। आप देखेंगे कि नॉन स्टिकी हो जाएगा, ये मिक्सर बिल्कुल भी नहीं चिपकने लगेगा। देखिए कितने अच्छे से एकदम अब हैंडल हो रहा है। अभी भी ये काफ़ी गर्म है, आप हल्का सा इसे गोल कर लें। वापस से ऊपर में एक इको बेक रखेंगे और बेलन की मदद से इसे हम बेल लेंगे। जितना मोटा पतला आप पसंद करेंगे उतना मोटा पतला इसे आप यहाँ पर बेल लें। मैं यहाँ पर इसे पतला ही बेल रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर मिनी peanut katli बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पर इसे एकदम पतला बेल लिया है। ऊपर से इको बेक हटा देंगे। अब आप यहाँ चाहें तो सिल्वर वर्क लगा सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन ये लगाने से इसका जो लुक है बिल्कुल kaju katli की तरह आएगा। तो मैं यहाँ पर इसे लगा ले रही हूँ अच्छे से। अब मैं ले रही हूँ यहाँ पर स्केल और इससे मैं यहाँ पर छोटे-छोटे काट लूँगी मिनी पीनट की, मिनी peanut katli की तरह। आप चाहें तो बड़े भी काट सकते हैं, लेकिन ये काफ़ी अट्रैक्टिव लगेगा। तो मैं आज यहाँ पर इसे मिनी मिनी काट रही हूँ। और एक काटने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ अगारो नाइफ़ का, जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है और एकदम आप कुछ भी काटेंगे इससे तो लगेगा आप मक्खन काट रहे हैं, एकदम स्मूथ करते हैं, मेटालिक फिनिश में है। तो मैं यहाँ पर इसे काट ले रही हूँ डायमंड के शेप में। जैसा पसंद हो आप यहाँ पर काट ले, लेकिन आप इस तरह से मिनी काटेंगे तो ये काफ़ी अट्रैक्टिव लगेगा देखने में और बहुत ही क्यूट लग रहा था। तो मैंने यहाँ पर इसे मिनी ही काटा है। आप इसे बनाने के लिए कुछ कुछ चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो जो peanut katli एक ही बार में एकदम परफेक्ट बनेगी। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बन करके ये तैयार हुई है, बिल्कुल भी सूखी सूखी नहीं हुई है, ना ही चिपचिपी हुई है। आप काटते के साथ ये ड्राई हो जाती है। आप इसे इस तरह से यहाँ पर हटा लें।
Mini peanut katli बन करके तैयार है। इस दिवाली आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आई होप आपको ये रेसिपी काफ़ी पसंद आएगी। और कोई भी डाउट्स हो, कुछ बनाने में प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करके आप ज़रूर पूछें। मैं यहाँ पर आपको इसे दिखा रही हूँ क्लोजअप। देखिए ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है और बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं है, आपको देखकर ही ये पता चल रहा होगा। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।